असलाम वालेकुम वैलकुम टो कुटिंग क्रस। तो आज मैं लेकर आएउं पंजाब किशान भारत किशान पराथे भारत के थां आज पराथे भारत के राके। 네 contenido के न स्तुंट में जबुतां हैं। आज मैं सबस्ब्हेरे बनाने वाली हूं, गोभी की पराथे। डालु परदाली we gobi come up one eight weiter is fine है तुपा हुआ कि नाली खोण से उभी को नाख कर लिया है । हो प्रोसेरिंगों है करें फुरन को तो अगफेट कर ले तो छ्चिज़ों को अच्छे से वाष कर ले और फिर इसको ग्रेट कर ले तो मैंने धनिया, मिर्चा, प्याज और कुछ कली लहसुन और छोटा सा तुकड़ा हाद रखका लिया है इन सब चीजों के हम इसमें डाल लेते हैं और एक साथ ही प्रोसेस कर लेंगे और यह बहुत बारीक प्रोसेस हो जाता है आपको परिशानी होने पड़ेगा आपके पर पानी बिल्कुल निचोड लेते हैं तक इसके अंदर जो एकसेस वाटर है वो निकल जाए और पराठे कहीं से भी मौश्ट ना हूं अंदर से तो चलिए इसका पानी निकाल लेते हैं फिर मिलते हैं आपसे यह देखिए कितना सारा मौश्टर निकला है और यह हमारा पूरा मठीरियल है इसको हम रख देते हैं थोड़ी देर के लिए और मिलते हैं आठे के साथ जब पराठे बनाएंगे और मसाले डालेंगे तो हम अपना मसाला डालते हैं इसमें यह मैंने चाट मसाला डाला हाफ टीश्पून गलम मसाला हाफ टीश्पून जीरा चुटकी बढ़ ह शुरू करते हैं तो चलिए एक पेड़ा ले लेते हैं और इसको हल्का सा बेल लेंगे और अब इसमें दोगी का स्टफिंग बरते हैं friendly आप पराठे को अच्छे से फोल कर लेते हैं कर अब इस तरह से इसको दबाते जाएं ताके इसका फोल्डिंग अच्छे से होती रहे यह देखिए मैं अच्छे से पारठे को बंद कर लिया इसको अच्छे इस तरह से पराठे को हम बेलते रहेंगे अब पराठे पर यह अप्लाई करते हैं कि इसी तरह से सारे पराठे आपको बना लेने हैं मेरी वीडियो कर पसंदा रही है तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सकते हैं करना ना भूले और मेरे पदल में दो वक्त बिल्लियां खड़ींगे वे को चाहरे बड़ी मुमा जल्दी से पराठे बनाना शिकाए उनसे कहें सब्सक्राइब करें लाइक करें चैनल को मिलते हूं यह देख हमारा पराठा बनकर तयार हो गया है मिलते हूं नेक्स रेसिपी क साथ कुला हाफिस